Hello friends, welcome to my YouTube channel. My name is Harjeet Kaur. हम डिस्कस कर रहे थे Medieval History. Medieval History में आज हम डिस्कस करेंगे Mughal Empire के बारे में। लास्ट हमने दिल्ली सल्तनत जब डिस्कस करा था तो दिल्ली सल्तनत की लास्ट डायनेस्टी डिस्कस करी थी। कौन सी डायनेस्टी थी? लोदी डायनेस्टी। लोदी डायनेस्टी के जो लास्ट रूलर थे वो कौन थे? वो थे इब्राहिम लोदी। तो इब्राहिम लोदी को हराया था Babur ने। तो Babur ने कब हराया था? 1526 एडी के अंदर। कौन सी बैटल हुई थी उस टाइम पे? उस टाइम पे हुई थी बैटल ऑफ पानीपत। तो Babur ने इब्राहिम लोदी को हराया था 1526 एडी में बैटल ऑफ पानीपत के अंदर। और उसके बाद जो दिल्ली सल्तनत था वो धीरे धीरे डिक्लाइन होना शुरू हो गया, खत्म हो गया, और वहां से शुरुआत होती है उसके बाद Mughal Empire की। और Mughal Empire के पहले रूलर फिर बने Babur, राइट। तो अब बीच में हमने जो दिल्ली सल्तनत के administration, architecture, art and culture, वो सब चीजें पढ़ी है, साथ में सूफी मूवमेंट्स, भक्ति मूवमेंट्स, वो सब चीजें पढ़ी है। और आगे हम फिर से वही स्टोरी कंटिन्यू करेंगे जहां पे हमने दिल्ली सल्तनत को छोड़ा था 1526 से। 1526 से आगे की स्टोरी हम यहाँ पे कंटिन्यू करने वाले हैं, राइट। तो 1526 के अंदर जब बैटल ऑफ पानीपत होती है तो उसमें कौन जीतते हैं? Babur जीतते हैं। तो उसके बाद रूल शुरू होता है Babur का, राइट। अब Babur कौन थे, Babur के बारे में देख लेते हैं। फादर साइड से अगर हम बात करें Babur की, तो फादर साइड से ये तैमूर के डिसेंडेंट थे। तैमूर इन्वेजन हुआ था ना, उसके बारे में भी हमने पढ़ा था। तो तैमूर के डिसेंडेंट थे अपनी फादर साइड से। और मदर साइड से अगर हम बात करें तो ये चंगेज खान के, जो चंगेज खान कौन थे? ये मंगोलिया साइड से आए थे इंडिया में। तो ये चंगेज खान के डिसेंडेंट थे मदर साइड से, और फादर साइड से तैमूर के डिसेंडेंट थे। अब इनकी फैमिली की अगर हम बात करें तो ये एक तुर्किश रेस को बिलोंग करते हैं। नाम क्या है? चांगताई सेक्शन। तुर्किश रेस का एक चांगताई सेक्शन है जिसको बिलोंग करते हैं ये Babur, राइट। और इनको क्या बोला जाता है? मुगल्स। क्या बोलते हैं? मुगल्स। तो इसीलिए जब Babur का रूल शुरू हुआ तो Mughal Empire की शुरुआत होती है। तो ओरिजिनली जब इन्होंने रूल करना शुरू करा, कहाँ से शुरू करा था? फरगना से, अफगानिस्तान के अंदर है, वहां से इनके रूल की शुरुआत होती है। लेकिन उस टाइम पे क्या हुआ, उस टाइम पे इनको इंडिया में बुलाया गया, राइट। रूल कहाँ पे कर रहे थे? रूल ये कर रहे थे फरगना अफगानिस्तान में, लेकिन इंडिया में इनको बुलाया गया था। किसने बुलाया था? दौलत खान लोदी ने। अटैक करने के लिए स्पेशली इनको इनवाइट करा गया था। He was invited to attack India by Daulat Khan Lodi. Daulat Khan Lodi कौन थे? पंजाब के सूबेदार थे, राइट।
Alam Khan Lodi, uncle of Ibrahim Lodi and Rana Sanga. तो इन्होंने इसको स्पेशली इनवाइट करा था अपनी हेल्प करने के लिए, इंडिया पे अटैक करने के लिए। तो जब इनका फिफ्थ एक्सपेडिशन था Babur का, जब फिफ्थ एक्सपेडिशन था वो इसका सक्सेसफुल रहा। फिफ्थ टाइम जब इसने अटैक करा तो सक्सेसफुली इन्होंने अपनी जो बैटल थी वो जीती भी। कौन सी बैटल हुई थी? बैटल ऑफ पानीपत 1526 एडी के अंदर, जो कि ये जीते और इन्होंने किसको हराया था? इब्राहिम लोदी को इन्होंने हराया था, राइट। इब्राहिम लोदी को हराकर दिल्ली सल्तनत जो था पूरा का पूरा खत्म हो गया। दिल्ली, अ, जो लोदी डायनेस्टी थी वो भी खत्म हो गई, दिल्ली सल्तनत भी उसके बाद खत्म हो गया और Mughal Empire शुरू हो जाता है। 1526 एडी में हुई थी बैटल ऑफ पानीपत। उसके नेक्स्ट ईयर होती है बैटल ऑफ खनवा 1527 के अंदर, battle of Khanwa. Battle of Khanwa में Babur ने हराया था राणा संगा ऑफ मेवाड़ को। किसको हराया? राणा संगा ऑफ मेवाड़, राइट। तो उसके बाद Babur को टाइटल दिया गया गाजी का। कौन सा टाइटल मिला? गाजी का टाइटल मिला था। अब ये जो बैटल के ईयर्स है ना, ये सारे ही इंपॉर्टेंट है। First of, first battle of Panipat जो है ये तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत कब हुई थी? 1526 के अंदर हुई थी। किसको हराया था? इब्राहिम लोदी को हराया था, Babur ने हराया था, राइट। उसके नेक्स्ट ईयर 1527 के अंदर होती है battle of Khanwa. Battle of Khanwa में किसको हराया? राणा संगा ऑफ मेवाड़ को, और उसके बाद इनको टाइटल मिला गाजी का। फिर उसी के नेक्स्ट ईयर 28 के अंदर 1528 में होती है battle of Chanderi. Battle of Chanderi, तो इसमें इन्होंने एक और राजपूत रूलर को हराया। नाम क्या था? नाम था मेदिनी राय को हराया, राइट। 26, 27, 28। उसके बाद 29 में फिर से बैटल होती है। कौन सी होती है? Battle of Ghaghar. Battle of Ghaghar होती है 1529 के अंदर। उस टाइम पे इन्होंने किसको हराया था? मोहम्मद लोदी को, जो कि इब्राहिम लोदी के अंकल थे। 26 में इब्राहिम लोदी को हराया और 29 में उनके जो अंकल थे मोहम्मद लोदी, उसको भी इन्होंने हरा दिया। तो सबको हरा दिया, राइट। तो बैटल ऑफ घाघर जो हुई थी वो पहली ऐसी बैटल थी मिडीवल इंडिया की जो लैंड एंड वाटर दोनों पे ही हुई थी। पानी में भी जो, अ, सोल्जर थे लड़ रहे थे और लैंड पे भी लड़ाई हो रही थी। तो मिडीवियल इंडिया की पहली बैटल थी जो लैंड एंड वाटर दोनों पे हुई थी। कौन सी थी? बैटल ऑफ घाघर। कब हुई थी? 1529 में, राइट। तो चार बैटल्स हैं, याद रखना है। Battle of Panipat 1526, battle of Khanwa 27, battle of Chanderi 28 and battle of Ghaghar 29, right.
उसके बाद जो Babur जो थे उनको एक टाइटल दिया गया, कौन सा? बादशाह का। तो Babur पहले रूलर थे जिनको बादशाह का टाइटल मिला था। और इनकी एक बुक भी है, क्या नाम है? तुर्किश के अंदर है, जिसका नाम है बाबरनामा, राइट, बाबरनामा। इसको और किस नाम से बोलते हैं इस बुक को? तुजुक ए बाबरी। तुर्किश में ये ओरिजिनली जो बुक थी ये लिखी गई थी, लेकिन बाद में इस बुक को पर्शियन में ट्रांसलेट किया गया। पर्शियन में किसने ट्रांसलेट करा था? पर्शियन में ट्रांसलेट करा था अब्दुल रहीम खान खानन ने। और उसके बाद इसको इंग्लिश में भी ट्रांसलेट करा गया। इंग्लिश में किसने ट्रांसलेट करा था? मैडम बेवरिज ने इंग्लिश में ट्रांसलेट किया, राइट। ओरिजिनली जो बाबरनामा थी वो तुर्किश में थी, लेकिन बाद में पर्शियन और इंग्लिश में इसको ट्रांसलेट कर दिया गया। अब जो, आ, Babur थे, कंटिन्यूसली इंडिया में इतनी सारी इन्होंने बैटल्स जीती, जिसके चलते हुए जो Babur का गन पाउडर आर्टिलरी थी इंडिया में बहुत ही ज़्यादा पॉपुलराइज हो गई। जो वेपन्स वगैरह ये यूज़ करते थे वॉर के टाइम पे, तो बहुत ही पॉपुलर हुए, रैपिडली पॉपुलर हुए, राइट। तो कुषाण के बाद, कुषाण रूलर जो थे, कुषाण रूलर्स के बाद ये पहले ऐसे रूलर थे जिन्होंने काबुल और कंधार वाला जो एरिया था उसको भी इंडियन एम्पायर में जो था बीच में मिला लिया था, राइट। काबुल और कंधार जो था वो इंडियन एम्पायर का ही पार्ट बन गया था। किसके टाइम पे? Babur के टाइम पे, आफ्टर कुषान्स, राइट। फाइनली 1530 एडी में जो Babur है इसकी डेथ हो जाती है और उसके बाद इनको कहाँ बरी किया गया था? आगरा के आराम बाग में। कहाँ पे Babur को बरी किया गया था? आगरा के आराम बाग के अंदर। अगेन इंपॉर्टेंट है। उसके बाद इनकी जो बॉडी थी उसको कहाँ शिफ्ट कर दिया गया? काबुल में, आराम बाग में ही, राइट। नेक्स्ट हमारे रूलर आते हैं हुमायूं। हुमायूं का जो टाइम पीरियड था 1530 से 40 तक था, यहाँ पे 10 साल रूल करा और उसके बाद 1555-56 में एक साल और इन्होंने रूल करा। ये जो बीच वाले 15 इयर्स का गैप है, ये 15 इयर्स का जो गैप है, इन 15 इयर्स में हुमायूं ने क्या किया, ये कंट्री छोड़कर भाग गए थे, एग्जाइल, इनको निकाल दिया गया था कंट्री से ही, राइट। तो ये 15 साल ये इधर उधर भटकते रहे और फाइनली 1555 में आकर ये फिर से गद्दी में बैठते हैं और 56 में इनकी डेथ हो जाती है, राइट। हुमायूं कौन थे? हुमायूं Babur के ही बेटे थे, Babur और महम अंगनंग बेगम के ये बेटे थे। अब जो Babur थे, Babur ने अपने एम्पायर को जो हुमायूं के तीन भाई थे उनके बीच में डिवाइड कर दिया गया था, राइट। कौन से तीन भाई? कामरन, हिंदाल एंड अस्करी, इन तीनों के बीच में अपने एम्पायर को डिवाइड कर दिया था। तो जिसके चलते हुए जो हुमायूं थे उनको गद्दी के लिए बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करना पड़ा, बहुत सारी प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ी, तब जाकर इनको अपनी गद्दी मिली, तब जाकर ये थ्रोन पर बैठे। अब जब ये आकर अपनी गद्दी में बैठे, उसके बाद जो फर्स्ट कैंपेन था हुमायूं का, फर्स्ट कैंपेन किसके अगेंस्ट था? कलिंजर के अगेंस्ट। कलिंजर फोर्ट कहाँ पे है ये कलिंजर? कलिंजर फोर्ट है उत्तर प्रदेश के अंदर। तो फर्स्ट कैंपेन इन्होंने करा कलिंजर के अगेंस्ट 1533 एडी के अंदर। उसके बाद 1533 एडी में इनका जो फर्स्ट सीज था चुनार का, चुनार फोर्ट, चुनार फोर्ट को इन्होंने सीज कर लिया, इन, आसपास आर्मी लगा दी, उसको एक तरह से घेर लिया चुनार फोर्ट को। चुनार फोर्ट को घेरने के बाद ये कहाँ पे पर बढ़े? ये गौर की तरफ बढ़े, गौर पोर्ट, गौर फोर्ट जो है, जो किले होते हैं बड़े बड़े, तो चुनार को इन्होंने सीज कर लिया। उसके बाद ये बढ़े आगे गौर फोर्ट की तरफ। लेकिन वहां पे क्या हुआ, वहां पे थे जलाल खान। जलाल खान कौन थे? जलाल खान शेरशाह के बेटे थे, जिनको शेर खान भी बोलते हैं, राइट। शेर खान और शेरशाह एक ही पर्सन है। उनके जो बेटे थे जलाल खान, उन्होंने इनको वहीं पे रोक दिया, आगे नहीं बढ़ने दिया। उसके बाद जो हुमायूं की कोर्ट थी वहां पे उन्होंने अपने बेटे को भेजा कुतुब खान को, और वहां पे इनकी आपस में सेटलमेंट हो गई। जैसे भी हुई इनकी आपस में सेटलमेंट हो गई। तो फर्स्ट सीज जो हुआ था चुनार का, उसके बाद इनकी सेटलमेंट आपस में हो गई थी। लेकिन उसके बाद फिर से सेकंड टाइम इन्होंने चुनार फोर्ट को सीज किया। उसके बाद फिर से जलाल खान ने इनको रोकने की कोशिश करी थी। जलाल खान ने 1538 एडी की बात है, लेकिन उस टाइम पे जो हुमायूं थे, हुमायूं ने जो गौर फोर्ट था उसको ऑक्यूपाई कर लिया शेर खान से, राइट। उस टाइम पे हुमायूं नहीं रुके, इन्होंने गौर फोर्ट को ऑक्यूपाई कर लिया शेर खान से, और उसका नाम जो था, गौर फोर्ट का नाम बदल कर क्या रख दिया, जन्नतबाद, पैराडाइज, राइट। जन्नतबाद उसका नाम रख दिया गया गौर फोर्ट का, राइट। उसके बाद 1538 में होती है battle of Chausa. Battle of Chausa कब हुई थी? 1538 के अंदर। अब जो ये बैटल्स हो रही है ना, इन बैटल्स के ईयर्स जो है इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट क्वेश्चन कई बार आ जाता है। बैटल ऑफ चौसा किसके बीच में हुई थी? बैटल ऑफ चौसा हुई थी शेरशाह और हुमायूं के बीच में। एक साइड शेरशाह थे, दूसरी साइड हुमायूं की आर्मी थी, उन दोनों के बीच में हुई बैटल ऑफ चौसा। तो ये जो बैटल ऑफ चौसा हुई थी इसमें हुमायूं हार जाते हैं। Humayun was badly defeated and escaped. He was saved by Nizam. जो हुमायूं है हारकर भाग जाते हैं। कौन भागने में हेल्प करता है? जो निजाम था वो इनकी हेल्प करता है और वहां से ये भाग जाते हैं। उसके नेक्स्ट ईयर 1540 के अंदर होती है बैटल ऑफ कनौज। पहले हुई बैटल ऑफ चौसा, उसके बाद हुई battle of Kannauj. Battle of Kannauj में अगेन जो हुमायूं थे वो फिर से हार जाते हैं, जो शेरशाह थे वो इनको हरा देते हैं और उसके बाद ये हुमायूं वहां से भाग जाते हैं। अब पहले इन्होंने जो हुमायूं थे इन्होंने रूल किया था 1530 से लेकर 40 तक, राइट। 10 साल इन्होंने रूल करा। 40 के अंदर जो बैटल ऑफ कनौज हुई थी उसमें ये हारते हैं और इंडिया से भाग जाते हैं। फिर कंटिन्यूसली 15 इयर्स तक ये कहाँ पे रहते हैं? एग्जाइल में, इंडिया से बाहर ही रहते हैं, एक तरह से देश निकाला दे दिया जाता है इनको। फिर ये इधर उधर भटकते रहते हैं, कहाँ जाते हैं? सिंध में जाते हैं, जिस टाइम पे जो शेर, किसका, सॉरी शेर नहीं है, शाह, वहां पे किसका रूल था? शाह हुसैन अरगुना का रूल था सिंध में। तो वहां पे भटकते भटकते जाते हैं, फिर फाइनली ये ईरानियन कोर्ट में पहुंचते हैं, ऐसे ही चलते फिरते, क्योंकि इंडिया से तो इसको निकाल दिया गया था, जो इनका एम्पायर था वहां से निकाल दिया। फाइनली इनको इंडिया में वापस आने का, अपने ही एम्पायर में, राइट, एम्पायर में वापस आने का मौका कब मिलता है? 1555 के अंदर। जब ये 1555 में इंडिया में वापस आते हैं तब इनको पता चलता है कि जो शेर शाह थे, शेर शाह और उनके बेटे इस्लाम शाह, जलाल खान जो हमने पढ़ा था उसका नाम ये इस्लाम खान, शेर शाह और इस्लाम खान जो थे, इस्लाम शाह जो थे, ये वो ऑलरेडी रूल कर चुके थे। 1553 में उनकी डेथ हो गई थी। और उस टाइम पे 1555 में कौन रूल कर रहा था इंडिया में? 1555 में रूल कर रहे थे मोहम्मद आदिल शाह, राइट। उससे पहले जब हुमायूं जाते हैं इंडिया छोड़कर तो पीछे से कौन रूल करता है? शेरशाह और उनके बेटे इस्लाम शाह रूल करते हैं, राइट। शेरशाह का रूल आता है 1553 में, उनकी डेथ हो जाती है। उसके बाद कौन रूलर आते हैं? मोहम्मद आदिल शाह आते हैं। लेकिन जो मोहम्मद आदिल शाह थे ना, ये बहुत ही एक तरह के आलसी रूलर हम बोल सकते हैं। He was fond of pleasure, आराम परस्त थे, उनको ज्यादा काम करने में इंटरेस्ट नहीं था, बहुत ही आराम की जिंदगी जीना चाहते थे। इसीलिए उनका जो पूरा का पूरा काम था, जो पूरा का पूरा जितना भी किंगडम का देख रेख का जो भी अफेयर्स होते हैं, इंटायर अफेयर्स होते हैं किंगडम के, स्टेट के, वो सारे के सारे कौन देखता था? उसका जो मिनिस्टर था, मोहम्मद आदिल शाह का जो मिनिस्टर था हेमू, वही उनके सारे काम देखता है उनके किंगडम के, कि कहाँ पे क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। एक उनका और ऑफिसर था, मोस्ट फेथफुल ऑफिसर था जो उनकी हेल्प करता था, वो कौन था? वो था बैराम खान, राइट। मुगल्स लाहौर को ऑक्यूपाई कर चुके थे लेकिन अभी तक दिल्ली नहीं पहुंचे थे। उसके बाद होती है बैटल ऑफ मशीवारा। कौन सी बैटल होती है? बैटल ऑफ मशीवारा। कब हुई थी ये बैटल ऑफ मशीवारा? ये भी 1555 में ही हुई थी। बैटल ऑफ मशीवारा जो हुई थी ये अफगान्स के अगेंस्ट हुई थी। और 1555 के अंदर ही होती है battle of Sirhind. Battle of Sirhind भी 1555 के अंदर ही होती है सिकंदर शाह के अगेंस्ट। और उसके बाद जब ये दोनों बैटल्स होती है उसके बाद हुमायूं को चांस मिलता है गद्दी पर बैठने का। फिर से 1555 में जो हुमायूं होते हैं वो सेकंड टाइम आकर अपनी गद्दी पे बैठते हैं। Humayun's Second coronation was organised. Second time उनको फिर से राजा बनाया जाता है, राजा का एक जो ताज होता है वो उनको फिर से मिलता है, राइट। उसके नेक्स्ट ईयर 1556 में, 1556 के अंदर हुमायूं की डेथ हो जाती है। कैसे डेथ होती है? लाइब्रेरी की स्टेयर्स जो होती है उससे वो गिरते हैं दिल्ली में ही, शेर मंडल में, तो वहां पे गिरते हैं और वहीं पे उनकी डेथ हो जाती है, राइट। तो इनकी सेकंड जो कैपिटल जब दोबारा आए थे तो उस टाइम पे इनकी जो कैपिटल थी वो थी दीनपना। दीनपना इनकी सेकंड कैपिटल थी, राइट। तो इसके बाद इसके साथ ही जो हुमायूं का रूल है वो खत्म होता है और जो नेक्स्ट रूलर है वो कौन थे? वो थे अकबर, राइट। हुमायूं के जो नेक्स्ट रूलर थे वो थे अकबर। अब जो अकबर का रूल है वो काफी बड़ा है जिसको हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे, right. So that's all for today. Hope you like this video. Thank you. Bye bye and have a nice day.